गर्भवती हात्नी कुछ दिन पहले की बात है एक हात्नी थी उसे बहुत घूप लगी थी हात्नी के पेट में बच्चा था जो कुछी महिनों में जन लेने वाला था चार दिन से हात्नी जन्गल में भूकी थी गर्थ के दोरन, अधिक भूक लगने के कारण वो खाने की खोज में जन्गल से एक गाओ में आगे गाओ में रास्ते पर एक आनानस फड़ा हुआ मिला बूकी होने के कारण उसे जो खाना मिला उसे देखते लो खुश हो गई और जट से हात्मी ने अनानस खा लिया जैसे ही हात्मी ने अनानस खाना शुरू किया अचनक से उसके मुँ में अनानस फट गया और इस वज़े से विचारी गर्ववती हात्मी का मुँ जल गया और दर्थ के मारे वो चिल्ला रही थी दर्थ से तडप रही थी उसके साथ क्या हो रहा है उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था उसे क्या मालूम जिस आनानस को वो अपना पेट भरने के लिए खा रही थी वो पटाकों से भरा हुआ था जिसे किसी इंसान ने जंगली जानवरों को अपने खेट से भगाने के लिए रग दिया था पर उस बेचारी हात्मी को क्या पटा कि कोई आनानस में भी बारुट से भरे खतरनाक पठाके रख सकता है वो तो भूब की वज़े से उसे देखते ही खा गए और इसी वज़े से हात्मी का पूरा मुह जल गया और वो दर्थ के मारे पागलों की तरह इदर उदर भटक रही वो चाहती तो दर्थ के मारे गुस्षय से गाउ को नुकसान पूर्चा सकती थी लेकिन उसने ऐसा नहीं किया वो तो बस अपने जले हुए मुह के दर्थ से राहत पाने की कोशिश कर ले थी उसका पूरा मुह जल जाने की वज़ह से वो कुछ खा नहीं पा रही थी और खा चेन हो गई, गाव के लोग उसकी तकलिफ समझ ही नहीं पा रहे थे, एक तो मुझ जलने के कारण वो कुछ खा नहीं पा रही थी, और उसके जखमी हुए मुझ पर मक्किया बैटकर उसे परेशान कर रही थी, बेचारी हातनी, करती भी तो क्या, उसे भू और अपने पेट मे के बच्ची की चिंता सताय जा रही थी, आखिरकार वो दर्थ से राहत पाने के लिए पानी में चली गई रही थी, उसे लगा, शायद पानी में कुछ राहत मिल जाए, और लगातार तीन-चार दिनों तक वो पानी में ही बेटी रही, फिर कुछ लोगों ने, दो हातियों क के जरिये उसे बाहर निकलने की पोशिश की, यह सोचकर कि शायद दूसरे हातियों को देखकर वो पानी से बाहर निकलाए और बच सके, लेकिन हात में जानती थी कि अब वो नहीं बचेगी, वो जान गई थी कि उसका मरना तय है, लेकिन वो जीना चाहती है, उपके लिए अपने पेट में की बच्चे के लिए, शायद ही ऐसी कोई मा होगी, उस पर ऐसी नवबत आई होगी, बेचारी हात मी ने स्वे अच्छा से जल समादी ले ली, यह जानते हुए भी कि उसके पेट में एक बच्चा है, जिसे वो इस दुनिया में लाना चाहती थी, उसके कर उन हातियों के आखों में आसु आ गए, शायद एक बेजुबा का दर्ज, एक बेजुबा ही समझ सकता हो, एक इंसान के गलती की सजा, बेचारी गरबवती हात मी और उसके बच्चे को मिली, जिसकी कोई गलती भी नहीं थी, एक तरफ जिसे हम गनेश जी का स्वरुप मा भूल गया कि वो एक मा भी थी, शायद ही ये बात उसे पता ना हो, लेकिन वो ये क्यों नहीं समझ पाया, कि वो भी एक बेजुबा जानवर है, उसमें भी जान है, इंसानों की ऐसी हरकतों को देखकर लगता है, आए दिन ये जो हम आपदाय झेल रहे हैं ना, ये हमारे कर आदमों के ही फल है, मनुष्य अपने स्वार्त में इतना अंदा हो चुका है, कि शायद वो ये बात भूल चुका है, कि इस दुनिया पर जितना हक हम इंसानों का है, उतना ही हक इस दुनिया के हर पशू प्रानियों और आदी जियों का भी है, जान्वरों को नुकसान हमें ये समझना होगा, अगर ये नहीं रहेंगे, तो हम भी नहीं रहेंगे, क्योंकि हम सब इस रुष्टी का एक हिस्सा है, लिज लाइक, शेर और सब्सक्राइब आवर चैनल मैमाल है, अगर कंपा पाहले है, जान्वरों को नहीं का एक जाए हिसान की जांगा बहुत का हनते हैं, हम आतज सेञे मैं आतग एता हैं हलुके हाहा किया तर्शमाटी जे का लिप धोषा देझी में दुका है